अब भारत सरकार जो आपको pension देती है, ये कोई दे करके कृपा या फिर दया नहीं कर रहे। भारत सरकार के लिए एक इंसान अपने ज़िंदगी के 25 साल 30 साल लगाए हैं, उसके चलते ही उनको ये pension दिया जा रहा है। और वैसे कुछ कुछ कोर्ट केसेस है जहाँ पर pension को एक फंडामेंटल राइट यानी कि मौलिक अधिकार भी बोला गया है। अभी देखिए एक बहुत बड़ा बदलाव लाया जा रहा है भारत सरकार के द्वारा, एक नया pension स्कीम तोहफा में आपको दिया जा रहा है, दैट इज UPS यानी कि Unified Pension Scheme. अब ये Unified Pension Scheme क्या है? प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जी के द्वारा इसको अप्रूव कर दिया गया है। क्या है यह सबसे बड़ा बदलाव? क्यों भारत सरकार ये इलेक्शन के टाइम पर नहीं लाए थे? क्या है इसका सच्चाई? चलिए जानते हैं इस वीडियो में। लेकिन उससे पहले एक छोटा सा रिक्वेस्ट, एक लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और ज़रूर इसको शेयर कीजिए। बस थोड़ा सा ही यही सपोर्ट आपका चाहिए। सो हाय एवरीवन, मैं हूं Adv Papia और आप देख रहे हो decode the law, सिंपल और सरल भाषा में कानूनी ज्ञान। तो एक पेंशनर यानी कि सरकारी नौकरी वाले जो अपने लाइफ के 25-30 साल सरकार के लिए देते हैं, और यही पेंशनर्स के लिए भारत सरकार सबसे पहले तो अपना जो old pension scheme था उसको बातिल कर दिया, फिर लाए new pension scheme. New pension मतलब आप ये मत समझ लीजिएगा कि आज जो आ रहा है वो वाला, नहीं, 2004 से लेकर के 2024 तक जो pension का सिस्टम लागू था उसको कहा जा रहा है NPS यानी कि New Pension Scheme. अभी ये सभी चीज को खारिज करके एक नया pension स्कीम तोहफा में आपको दिया जा रहा है, दैट इज UPS यानी कि Unified Pension Scheme. अब ये क्या है, आपको क्या इससे कुछ फायदा मिलेगा? ये Pension Scheme लागू होने वाला है फर्स्ट अप्रैल 2025 से। अभी का जो Pension Scheme चल रहा है ये एब्सोल्युटली खत्म हो जाएगा। सबसे पहले मैं आपको यहाँ पर बताना चाहूंगी ये, ये तीनों चीजों में क्या-क्या अंतर है, क्या-क्या बेनिफिट आपको पहले मिलता था। तो OPS यानी कि Old Pension Scheme, इसका ही मांग अभी देश भर में चल रहा है सेंट्रल गवर्नमेंट एम्प्लॉय के द्वारा एंड स्टेट गवर्नमेंट एम्प्लॉय के द्वारा। तो केंद्र सरकार एंड राज्य सरकार के एम्प्लॉय मिल करके इसको वापस लाने के लिए ही प्रोटेस्ट कर रहे हैं। ये Pension Scheme ना ब्रिटिशर्स का देन था। यहाँ पर क्या होता था, आपको पता होता था कितनी अमाउंट आपको मिलने वाला है retirement के बाद। अगर मृत्यु हो जाता है तो स्पाउस को भी पैसा मिलता था pension के। किसी भी तरीके का यहाँ पर कंट्रीब्यूशन एम्प्लॉय को नहीं करना पड़ता था, सारा का सारा कंट्रीब्यूशन सरकार ही करते थे। तो एब्सोल्युटली जीरो डिडक्शन था यहाँ पर। इन्फ्लेशन के साथ भी इसको कनेक्ट किया गया था, यानी कि महंगाई को देखते हुए भी डियरेंस अलाउंस आपको दिया जाता था।
यहीं पर 2004 में अटल बिहारी वाजपेयी जी के सरकार बोले कि देखिए अभी ये पेंशनर्स को pension देते देते सरकार को, सरकार का बहुत सारा पैसा खर्च हो जाता है। मतलब ये बोलने की कोशिश किया गया था कि पेंशनर सरकार के लिए बोझ बन रहा है, तो हम लोग अभी क्या करेंगे, दस परसेंट, दस परसेंट एम्प्लॉय को कंट्रीब्यूट करना पड़ेगा, मतलब कि 10% आपको कटवानी पड़ेगी और सरकार यहाँ पर 14% का कंट्रीब्यूशन करेंगे। अब ये जो कटौती है UPS में भी लागू होगा, 10% ही यूनिफाइड में कटौती रखा गया है तनख्वाह का। NPS में, New Pension Scheme में टोटल जो कुल मिला के जो धनराशि हो जाएगा, ये धनराशि सरकार जमा कर देंगे पीएफआरडी फंड में। पीएफआरडी को पावर दिया गया था कि आप यही पैसा को शेयर मार्केट में जा करके इन्वेस्ट करो, उसको घुमा घुमा करके, घुमा घुमा करके एकदम बहुत ज़्यादा बना दो, ठीक है ना। और यही पैसा आगे चल करके आपको pension के रूप में मिलता था। लेकिन यहाँ पर कोई भी गारंटी नहीं दिया जाता था, क्योंकि share market subject to market risk. अगर मार्केट में पैसा एक बार समा जाएगा, ऊपर नीचे मार्केट अगर क्रैश कर जाएगा, तो उस केस में आपको कोई भी श्योरिटी नहीं दिया जाता था कि आपको pension मिलेगा ही मिलेगा। तो ये था कुछ हिसाब किताब। लेकिन देश भर में प्रोटेस्ट किया गया, सरकार को बखूबी पता चल गया था कि ये मैटर बहुत ही लंबा चलेगा, इसीलिए अभी सरकार ये old pension scheme and new pension scheme के बीच में एक रास्ता UPS को ऐलान कर दिया गया है। ध्यान रखिएगा दोस्तों, UPS को आप old pension scheme समझने की गलती मत कीजिएगा, क्योंकि यहाँ पर बहुत सारा ऐसा चीज़ है जो ओल्ड स्कीम में आपको मिलता था वो नहीं है, ठीक है ना। लेकिन New Pension Scheme जो NPS था उससे कुछ सिमिलरिटी यहाँ पर देखा जा सकता है, सिर्फ कंट्रीब्यूशन के मामले पर एक चेंज देखा गया है। तो सबसे पहले UPS में क्या क्या सुविधा आपको मिलने वाला है, तो जो सारे सरकारी नौकरी वाले 25 साल अपने जिंदगी के सरकार के सेवा में लगा दिए हैं, वो सारे लोगों के लिए खास करके ये बेनिफिट दिया जा रहा है। हालांकि जो लोग 10 साल यहाँ पर नौकरी किए हैं उनके लिए भी कुछ ऐलान किया गया है। सबसे पहला, 25 साल आप अपना सर्विस में लगाए हो, ठीक है ना। Retirement के साल के आखिरी के 12 महीने में जो सैलरी आपका बना है उस सैलरी का 50% आपको pension के रूप में मिलेगा। सो कुल मिला के अगर 1 लाख रुपए बनता है तो 50% पचास हज़ार रुपये आपको मिलेगा। नंबर 2, अगर मान लीजिए 25 साल आपका नहीं हो रहा है लेकिन 10 साल हो रहा है, तो ये कौन सा केसेस में होता है पता है? जो लोग सेना से आ रहे हैं retirement ले करके, वो लोग अभी 60 साल में नहीं पहुंचे हैं। अगर ऐसा कोई लोग 10 साल भी सेवा करते हैं सरकार का, तो उनको कुछ भी नहीं देखा जाएगा, दस हजार रुपये हाथ में दे दिया जाएगा। लेकिन आखिरी के 12 महीने में उनका पैसा लाख में क्यों नहीं चला जाए, उनको केवल दस हजार ही मिलेगा। नेक्स्ट, अभी यहाँ पर सरकार कहे है हम लोग शेयर मार्केट पर पैसा नहीं डालेंगे, बाजार के ऊपर बेस करके आप लोगों को जो कहा गया था कोई भी गारंटी नहीं है, वैसा काम नहीं करेंगे। नॉर्मल बैंक रेट में इंटरेस्ट जो मिलता है उसके हिसाब से ही हम लोग आपको पैसा देंगे। तो बैंक रेट के ऊपर यहाँ पर फोकस किया गया है। यहीं पर 10% कंट्रीब्यूशन जो पहले NPS उसको सेम रखा गया है एम्प्लॉय के लिए, लेकिन सरकार जो पहले 14% करते थे अब उसको बढ़ा करके 18.5% कर दिया गया है। यहीं पर देखिए और एक चीज कहा जा रहा है कि इंडेक्सेशन यानी कि महंगाई भत्ता भी आप लोगों को दिया जाएगा। कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स को मद्देनजर रखते हुए ये सारा चीज को कंसिडरेशन में लिया जाएगा। नेक्स्ट, अगर मृत्यु हो जाता है पेंशनर्स के तो कर्मचारी के जो pension है उसके 60% जो उनके मृत्यु के ठीक पहले था। अभी यहाँ पर सवाल एक ही आता है, देश भर में सवाल उठ रहा है कि जो लोग NPS में पहले से ही अपने आप को अंतर्भुक्त करा चुके हैं, क्या वो लोग वापस आ सकते हैं Unified Pension Scheme में? आंसर है जी हाँ, आ सकते हैं। लेकिन पॉइंट जरा नोट कीजिएगा, ये सारा का सारा बेनिफिट आपको तभी मिल सकता है आपका सर्विस अगर 25 साल है। जो लोग 10 साल दे रहे हैं एश्योर्ड दस हजार रुपये आपको दे दिया जाएगा। और यहीं पर निष्कर्ष आपके लिए OPS, NPS and UPS. OPS में कोई भी कंट्रीब्यूशन नहीं करना पड़ता था एम्प्लॉय को, सारा का सारा कंट्रीब्यूशन गवर्नमेंट का था। जबकि New Pension Scheme में 10% देना पड़ेगा एम्प्लॉय को और 14% सरकार देते थे। और UPS में 10% एम्प्लॉय देंगे, 18.5% देंगे गवर्नमेंट। Old pension scheme में आपको एश्योर्ड pension मिलता था, New Pension Scheme में ये एश्योर्ड नहीं था, कोई भी गारंटी नहीं दिया गया था। और UPS में निश्चित आपको pension मिलेगी, लेकिन यहाँ पर 25 साल की सर्विस होनी पड़ेगी। इंडेक्सेशन भी लागू किया जा रहा है। और इसी के साथ एक लमसम अमाउंट आपको दिया जाएगा सुपर एनुएशन के टाइम पर, ग्रेचुइटी जो है उसके एडिशन में। आखिर मैं यही कहना चाहूंगी दोस्तों, ये UPS को Old Pension Scheme समझने की गलती बिल्कुल भी मत कीजिएगा। ये Old Pension Scheme बिल्कुल भी नहीं है। सारा का सारा ट्रेड यूनियन वाले इसको लेकर के असंतोष जता रहे हैं। अभी देखने का यही बाकी है सरकार का क्या इसके ऊपर रिस्पॉन्स आता है। So that's it in this video. उम्मीद करता हूँ आपको कुछ ना कुछ वैल्यू मिला है। अगर मिला है एक लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और जरूर इस वीडियो को शेयर कीजिए और बाकी लोगों को भी जागरूक बनाइए। बहुत बहुत धन्यवाद आपका।